वामन अवतार में महामुनीश्वर कहते हैं, कभी किसी को छोटा समझकर उसका उपहास नहीं उड़ाना चाहिए। जय जिनेंद्र, स्वागत है आपका जैन शुद्ध व्यंजन में। आज हम बनाने जा रहे हैं रसभरी, यानी बिना मावे से बने गुलाब जामुन। इनका टेस्ट बिल्कुल गुलाब जामुन की तरह ही आता है। तो आइए देखते हैं हमें इसको बनाने के लिए किन किन चीज़ों की आवश्यकता पड़ेगी। हमें चाहिए 150 ग्राम गेहूँ का आटा, जो हमारे मर्यादित है। उसमें हम डालेंगे दो चम्मच शुद्ध मर्यादित घी, चुटकी भर डालेंगे हम उसमें नमक, और हम उसमें छने हुए जल से उसका एक पतला सा घोल बना लेंगे। ये बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं होना चाहिए और बहुत गाढ़ा भी नहीं होना चाहिए। आप देख लीजिए इस तरीके से घोल बनेगा। इसमें हम डालेंगे एक नींबू का रस डालेंगे और इसे अच्छी तरीके से मिक्स करके आधे से एक घंटा ढक कर रख देंगे। जब तक हम चाशनी की तैयारी कर लेते हैं, इसके लिए हमें चाहिए डेढ़ सौ ग्राम शुगर, जो हमारी खांड शुगर है, उसमें हम थोड़ा सा छना हुआ जल डाल के उसका एक चाशनी बना लेंगे, यानी शुगर सिरप बना लेंगे। और उसमें डालेंगे कुछ बूंदे नींबू के रस की, यानी आधी चम्मच के करीब नींबू का रस डालेंगे और उसमें डालेंगे थोड़ी सा इलायची पाउडर, जो उसका अच्छा फ्लेवर देता है। इस तरीके से हम इसी एक तार की चाशनी इसको तैयार करके रख लेंगे। अब हम कढ़ाई में, स्टील की कढ़ाई में तेल गरम करेंगे और उसमें जो हमने घोल बैटर बनाया हुआ है गेहूँ के आटे का, उससे छोटे-छोटे से इस तरीके से भजिए की तरह इस तरह एक साइज़ की हम डाल लेंगे और उसको तल लेंगे। देखिए इसको बहुत ज़्यादा तेज़ भी नहीं तलना है और बहुत कम भी नहीं तलना है, थोड़ा सा अच्छा, थोड़ा सुनहरा होने इतना तल लेंगे हम इसको। और उसके बाद इनको निकाल कर हम जो हमारा शुगर सिरप है उसमें डाल देंगे। थोड़ी ही देर में ये बहुत अच्छे से चाशनी पी लेते हैं। तो देखिए ये हमारी फटाफट बनी रस भरी तैयार है। तो इस तरीके से जो हमें इसे कभी भी बना सकते हैं, बहुत कम समय में यह बन जाता है और शुद्ध भी है। इसमें हमने किसी भी प्रकार के अशुद्ध वस्तुओं का प्रयोग नहीं किया है इसे फुलाने के लिए। यदि आप नींबू नहीं डालना चाहते तो आप थोड़ा सा उसमें दही डाल सकते हैं, दो चम्मच। शुद्ध मर्यादित वाला दही डालने से ये बहुत अच्छे से फूलते हैं और बहुत अच्छे बनते हैं। तो इसे हम दोनों तरीके से बना सकते हैं, तो आप इसे ज़रूर बनाइए। ये अष्टमी चौदस को भी बन सकते हैं। ऐसे ही और भी बहुत सारे शुद्ध व्यंजन वाले वीडियोज़ हैं, आप उन्हें अवश्य देखें और शुद्ध व्यंजन बनाएं। बना लेंगे। अच्छे गोल बनाने के लिए हम जो हमारा छन्ने का कपड़ा होता है उसमें हम ऐसा छोटा सा होल बना लें और इसमें बैटर रख के फिर आप इसे पीछे से दबाकर जैसे हम जलेबी बनाते हैं उस तरीके से भी इसको बना सकते हैं। जलेबी में थोड़ा सा होल छोटा रहता है, लेकिन इसमें हम थोड़ा सा बड़ा रखेंगे।
और उसके बाद उसको हमारी जो किचन सीज़र है उससे जैसा बैटर निकलता जाएगा उसे छोटे-छोटे उसमें कट लगाते जाएंगे, तो जिससे वो एक जैसे गोल भजी, गोल हमारी रसभरी बनेगी। और एक जैसे आएंगे तो ऐसे भी बना सकते हो या फिर आप उसे चम्मच की सहायता से भी बना सकते हो। तो जैसा आपको सुविधाजनक लगे आप उस तरीके से इसको बना सकते हैं। देखिए मेरे पास अभी वीडियो में एक हाथ से बना रही हूँ, इसलिए मैं आपको बनाकर नहीं दिखा पा रही हूँ इससे, लेकिन इससे बहुत अच्छे से बन पाएंगे। जय जिनेंद्र।